गैजर की हलुआ पहले गैजर को वस्किया बाद में उसको ग्रेट करने के लिए मैं अभी लिखा है यह बराबला से ग्रेट करना है एक गैजर इसका सामने का फेक देना है और पीछे का भी फेक देना है गैजर को clean and वस्क कर लिया एक किलो गाजर को पुरा ग्रेट कर लिया अभी 200 से 300 ग्राम बटर डाल के उसको फ्राय करूंगा मैंने 200 ग्राम बटर डाला अब चाहे तो घी डाल सकते है घी में अच्छा होता है लिकिन मेरा पास घी ने है इसलिए मैं बटर डाला अभी इसका साथ आम गाजर डाल देट मैं घी के साथ गाजर अट कर दिया अभी फूल पे में गाजर को पकाना है कोई-कोई इंसान इसमें दूट डाल के भी पकाता है लेकिन मैं दूद ऐसे नहीं डालूँगा मैं सुका दूट डालूँगा अभी जो गड़्य जो है वो पक गया है और घी के लिए बहुत आच्छा स्मेल आ रहे हैं अभी मैं इसमें डेट सो गिराम सुगर एट करेगा इसको थोड़ा देम पकने देना है बाद में इलाईची का चोटा इलाईची का पौडर मैं डालूंगा अभी घजर पकते पकते तेल उपर आगया मैं इसमें तोड़ा इलाईची का पौडर उज़ करूँगा अपका अंदस्का ओनुंसर इत्रोड में पकने देगा अच्छी से पक गया, अभी मैं इसमें मिल्क पौडर 200 ग्रावू दौ सर Poll street करूंगा इसमें आट किया, 200 ग्राव मिल्क पौडर गजर के हलूबा ड़ीक्रकों से में कंप्लिट हो गया, अभी इसमें आट करूंगा थोड़ा सा पेस्ता और थोड़ा सा खाजुनेट और थोड़ा क्रिस्मिस क्रिस्मिस एड़ कर रहा हूं तो से दो मिनिट इसको गरम करके फिर बन कर जूँगा आज का गाजर का हलुआ मैं एक स्पेशल दोस्त के लिए बना है वो काल मेरे को बोला मेरे को थोड़ा गजर का हलुआ चाहिए मैं उसके लिए बारा है इस इस फॉर यो मेरा गजर का हलुआ कैसे लगा आप खाके बता हूँ मैं भी थोड़ा टेस्ट करके बोलता हूँ वाओ जस्ट वाओ